ये कौन आया रोशन हो गई महफिल किसके नाम से? मेरे घर में जैसे सूरज निकला है शाम से, ये कौन आया? साथी फिल्म का यह गाना लिखा था मजरूह सुल्तानपुरी ने और इस गाने का म्यूज़िक कंपोज किया था संगीत सम्राट नौशाद अली ने। हिंदी फिल्मों के मशहूर गीतकार और शायर मजरूह सुल्तानपुरी को कौन नहीं जानता। इनके द्वारा लिखे गए गीत आज भी एक ताज़े गुलाब सी खुशबू देती है। यह भी एक ऐसे ही गीत थी। मजरूह साहब ने यह गाना कब और कैसे लिखा था, ये सब बातें बता रही थी उन्हीं की प्यारी बेटी सबा सुल्तानपुरी ने। सबा मैडम अभी नौशाद साहब के बहू बेगम यानी सबा नौशाद। उन दिनों मजरूह साहब बहुत ही बिजी रहते थे। शाम को शायरों के साथ गेट टुगेदर होता था, तब वो अपने बच्चे को रात में मिलते नहीं थे। मतलब वो शाम को घर से निकल जाते थे और लेट नाइट घर आते थे और सुबह बच्चे लोग जल्दी उठ के स्कूल चले जाते थे। फिर स्कूल से आने के टाइम से लेके शाम तक, मतलब जब तक वो निकलते थे, सिर्फ उतना टाइम ही अपने बच्चे से मिलते थे वो। सबा सुल्तानपुरी ने ये भी कहा कि रोज़ कुछ ना कुछ रहते थे, कभी रियल मुशायरा तो कभी कोई फ्रेंड जैसे कैफ़ी आज़मी, कृष्ण चंदर, अली सरदार जाफरी और कई सारे फ्रेंड्स के साथ गेट टुगेदर होता था, तो बच्चे को टाइम दे नहीं पाते थे वो। मजरूह साहब के पांच बच्चे थे, लेकिन उनके जिगर के टुकड़े थे उनकी छोटी बेटी सबा सुल्तानपुरी। साथी फिल्म के यह गाना एक्चुअली मजरूह साहब ने अपनी प्यारी बेटी के लिए लिखा था। गाना में लिखा, मेरे घर में जैसे सूरज निकला है शाम से। उल्टा हो गया, क्योंकि सूरज तो सुबह निकलता है, तो कैसे उल्टा हो गया। एक दिन मजरूह साहब ने अपनी प्यारी बेटी को स्कूल से आने के बाद देख के लिखा, ये कौन आया, रोशन हो गई महफिल किसके नाम से, मेरे घर में जैसे सूरज निकला है शाम से। और फिर इत्तेफाक से सबा सुल्तानपुरी के ससुर नौशाद साहब ने सुना और उन्होंने बोला कि साथी फिल्म में वो गाना रखूँगा। फिर उन्होंने फिल्म के सिचुएशन के साथ मेल रखते हुए इसे कंपोज़ किया। एक्ट्रेस सिमी के लिए लता मंगेशकर की आवाज़ में बन गई एक मधुर गीत, जो आज भी हमें ताज़े गुलाब सी खुशबू देती है।
तो दोस्तों, आप लोगों को कैसा लगा यह किस्सा? अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ सब्सक्राइब और लाइक कीजिएगा। हम लोग फिर मिलेंगे अगले वीडियो में एक मज़ेदार किस्से के साथ। थैंक यू, शुक्रिया।